आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे और इन्हें आप लोग जानते भी होंगे और इन्हें आप लोगों ने सुना भी होगा। इनका नाम है thawar chand gehlot और वर्तमान में एक कर्नाटक के राज्यपाल हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, इनका पारिवारिक बैकग्राउंड देखेंगे, इनकी शिक्षा के बारे में जानेंगे और इनका जो राजनीतिक सफर रहा है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। ये आप देखिए प्रधानमंत्री के करीब बैठे हुए हैं, तो माना जाता है कि प्रधानमंत्री के काफी नजदीक हैं और इसीलिए आप देखते हैं कि जब राजनीति से वो संन्यास लेते हैं या राजनीति से हटते हैं तो उन्हें राज्यपाल बना दिया जाता है। कर्नाटक आप लोग देख लीजिए, बेंगलोर इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था और गोवा से सीमा लगती है, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से सीमा लगती है। और आप देखेंगे विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें देखने को मिलेंगी। 1,91,791 वर्ग किलोमीटर में आपका कर्नाटक फैला हुआ है। thawar chand gehlot का जन्म 18 मई 1948 को रोपेटा गांव में हुआ। यह गांव मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले में पड़ता है। अगर आप लोग एमपी को देखें तो ये मध्य प्रदेश है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। भोपाल इसकी राजधानी, इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से लगती है। विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें आपको देखने को मिल जाएंगी। यहाँ thawar chand gehlot ने विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन मध्य प्रदेश से बीए की पढ़ाई की हुई है और उन्होंने 1 मई 1965 की अनीता गहलोत से शादी की थी, यानी कि विवाह हुआ। उनका एक बेटी और 3 बेटे हैं। thawar chand gehlot ने अपने कॉलेज के दिनों से ही अपनी राजनीतिक यात्रा शुरू कर दी थी। जब आप कॉलेज में होते हैं ना, अगर आपको राजनीति में जाना होता है तो आप उसमें भाग लेने लगते हैं। तो इन्होंने राजनीति की शुरुआत कहाँ से? कॉलेज टाइम से की। और आप देखेंगे कि उन्नीस सौ बासठ से सड़सठ तक आरएसएस शाखा नादगा जंक्शन जिला उज्जैन मध्य प्रदेश में नगर कार्यवाहक आरएसएस शाखा से जुड़े रहे हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि आरएसएस से भी इनका संबंध रहा है। आरएसएस यानी कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की बात हो रही है और इसकी स्थापना की बात करें तो 27 सितंबर 1925 में हुई थी। नागपुर में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। केशव बलिराम हेडगेवार इसके फाउंडर थे और हिंदू राष्ट्र हिंदुत्व की बात करता है इस संगठन। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ पचहत्तर पचहत्तर तक thawar chand gehlot ने भारतीय मजदूर संघ से संबद्ध ग्रासिंग इंजीनियरिंग श्रमिक संघ में कोषाध्यक्ष के रूप में काम किया। उन्नीस सौ सड़सठ से आप देखिए पचहत्तर के बीच भारतीय मजदूर संघ के सम, से संबद्ध केमिकल श्रमिक संघ के सचिव के रूप में भी काम की, किया है इन्होंने। फिर आप देखिए उन्नीस सौ अड़सठ से इकहत्तर तक कामगारों के आंदोलन के संबंध में कई बार हिरासत में भी लिए गए और इन्हें जेल भी जाना पड़ा। दस महीने तक न्यायिक हिरासत में रहे। उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर में जब हमारे देश में आप देखिए राष्ट्रीय आपातकाल लगा तो उस दौरान भी इन्हें हिरासत में लिया गया था। क्या हिरासत में लिया गया था? उन्नीस सौ अस्सी में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के महासचिव उपाध्यक्ष के रूप में काम किया था और भारतीय जनता पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ अस्सी में हुई थी। अटल बिहारी वाजपेयी इसके पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। तीन बार उन्नीस सौ अस्सी से चौरासी, नब्बे से बानवे, तिरानवे से छियानवे तक मध्य प्रदेश विधानसभा के सदस्य भी रहे। इसके अलावा उन्नीस सौ तिरासी से छियानवे तक भारतीय संसदीय संघ मध्य प्रदेश के सचिव भी रहे हैं। उन्नीस सौ बयासी में उज्जैन, भोपाल और दिल्ली में राजनीतिक आंदोलनों के सिलसिले में उन्हें हिरासत में लिया गया और संसदीय अध्ययन और प्रशिक्षण ब्यूरो में मध्य प्रदेश विधानसभा का प्रतिनिधित्व भी किया इन्होंने। उन्नीस सौ नब्बे में आप देखिए सदस्य रहे अनुमानित सदस्य समिति, श्रम सलाहकार समिति, राज्य मंत्री, जल संसाधन, नर्मदा घाटी विकास, पंचायत और ग्रामीण विकास, अंत्योदय कार्यक्रम और बीस पॉइंट कार्यक्रम उन्नीस सौ बानवे तक मध्य प्रदेश सरकार में इन्होंने काम किया। फिर आप देखिए उन्नीस सौ छियानवे में गहलोत शाजापुर निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा के लिए चुने गए और बाद में वह अनुसूचित जातियों अनुसूचित जनजातियों के कल्याण समिति के सदस्य भी बने। इसके अलावा उन्नीस सौ संतानवे तक श्रम मंत्रालय के लिए कृषि सदस्य परामर्श समिति पर समिति के सदस्य के रूप में भी काम किया है। अगर आपको लोकसभा सदस्य बनना होता है ना तो आपकी उम्र कम से कम पच्चीस साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और विधायक अगर बनना है तब भी आपकी उम्र कम से कम पच्चीस साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और इन दोनों को चुनाव आप देखते हैं कि डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। जिनकी उम्र अठारह साल हो चुकी होगी उनका वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, वो लोग वोट डालने जाते होंगे। फिर आप देखिए उन्नीस सौ अंठानवे में वह शाजापुर सीट से लोकसभा के लिए फिर से चुने जाते हैं। उन्होंने कांग्रेस के सज्जन सिंह वर्मा को हराया था। उन्नीस सौ निन्यानवे में वह फिर लोकसभा के लिए चुने जाते हैं। बाद में विश्व हिंदू परिषद, बीजेपी संसदीय दल लोकसभा के लिए नियुक्त होते हैं। और आप देखते हैं कि दो, सन दो हज़ार तक कृषि समिति के सदस्य, साल दो हज़ार एक तक अनुसूचित जातियों अनुसूचित जनजातियों के कल्याण समिति के सदस्य के रूप में भी काम किया। दो हज़ार एक तक महिलाओं के सशक्तिकरण समिति के सदस्य भी रहे। दो हज़ार चार तक आप देखिए सलाहकार समिति के सदस्य भी रहे, विदेश मंत्रालय और व्यापक सलाहकार समिति के सदस्य भी रहे। फिर आप देखेंगे कि दो हज़ार चार में उसी सीट से चौदहवीं लोकसभा चौथी बार फिर से वो लोकसभा सदस्य बनते हैं। बाद में वह आधिकारिक भाषा समिति के सदस्य बने, श्रम समिति के सदस्य के रूप में भी इन्होंने काम किया। दो हज़ार चार में उन्हें बीजेपी उत्तर पूर्व के प्रभावी प्रभारी असम को छोड़कर उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया था।
फिर आप देखिए 2007 में वह श्रम पर स्थायी समिति के सदस्य बनते हैं। 2000 अप्रैल 2012 में वह राज्यसभा के लिए चुने गए थे। वह अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातीय सलाहकार समिति के सदस्य के रूप में भी काम किया। दो, आप देखें 2012 में ये मई 2000 ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, मई 2014 और अगस्त, ये आप देखिए मई 2012 से मई 2014 और अगस्त 2012 से मई 2014 तक सड़क परिवहन और राजमार्ग राजमार्ग मंत्रालय के कंसल्टेटिव कमेटी में श्रमिक समिति के सदस्य भी रहे। और अगस्त 2012 में वह बिल्डिंग और अन्य निर्माण निर्माण श्रमिक कल्याण के केंद्रीय सलाहकार समिति के सदस्य के रूप में भी इन्होंने काम किया है। और आगे चलकर आप देखेंगे कि 27 मई 2014 को वह सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्री भी बने। 2018 में उन्हें राज्यसभा में दूसरी बार के लिए फिर से निर्वाचित किया गया था। फिर आप देखिए केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री भी रहे 26 मई 2014 से 7 जुलाई 2021 तक। फिर आप देखेंगे इन्होंने कर्नाटक में राज्यपाल का पद संभाला था 11 जुलाई 2021 को, 11 जुलाई 2021 को। देखिए राज्यपाल की बात करें तो आप देखेंगे संविधान का अनुच्छेद एक सौ तिरपन पढ़ें तो राज्यपाल के रा, राज्यों के लिए राज्यपाल की बात की गई है। अनुच्छेद अगर एक सौ चौवन देखें तो राज्य की कार्यपालिका शक्ति की बात की गई है राज्यपाल में। अनुच्छेद 155 में राज्यपाल की नियुक्ति की बात की गई है। अनुच्छेद 156 में राज्यपाल की पदावधि की बात की गई है। अनुच्छेद एक सौ एक सौ सत्तावन में राज्यपाल नियुक्त होने के लिए क्या अर्हताएं होनी चाहिए उसकी बात की गई है। अनुच्छेद एक सौ अंठावन में राज्यपाल पद के लिए शर्तें क्या होनी चाहिए उसकी बात की गई है। अनुच्छेद एक सौ उनसठ में राज्यपाल द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान की बात की गई है। अनुच्छेद 160 में कुछ आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन की बात की गई है। अनुच्छेद 161 में क्षमा आदि की और कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की राज्यपाल की शक्ति की बात की गई है। तो इस तरह से आप देखेंगे ये कहानी है thawar chand gehlot की। और किसी के बारे में बात करनी हो तो उसका नाम आप लोग बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।